दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग क्लास टेंथ मैथ के प्रश्नावली छह दशमलव तीन के प्रश्न संख्या बारह को सॉल्व करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या बारह है, एक त्रिभुज एबीसी की भुजाएं एबी और बीसी तथा माध्यिका एडी एक अन्य त्रिभुज पीक्यूआर की क्रमशः भुजाओं पीक्यू और क्यूआर तथा माध्यिका पीएम के समानुपाती है। देखिए आकृति छह दशमलव चार एक। तो यहाँ पर हमने आकृति छह दशमलव चार एक बना लिया है और इस त्रिभुज में त्रिभुज एबीसी, तो एबीसी ठीक है, की भुजाएं एबी और बीसी, तो एबी और बीसी ठीक है, तथा माध्यिका एडी, तो एडी जो है क्या है, माध्यिका है, ठीक। और माध्यिका का मतलब ये होता है कि इस भुजा को यानी कि बीसी भुजा को दो बराबर भागों में विभाजित करें, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, जितना बड़ा बीडी होगा उतना ही बड़ा डीसी हो जाएगा, ठीक है। चलिए, एक अन्य त्रिभुज पीक्यूआर की क्रमशः भुजाओं पीक्यू और क्यूआर तथा माध्यिका पीएम के समानुपाती है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग समझ लेते हैं कि क्रमशः क्या होता है। देखिए क्रमशः का मतलब होता है क्रम से, मतलब ये कि त्रिभुज एबीसी की भुजा एबी और त्रिभुज पीक्यूआर की भुजा पीक्यू, ठीक है। यहाँ पे तो सबसे पहले पीक्यू दिया गया है और इसमें सबसे पहले एबी दिया गया है, तो एबी पीक्यू के अनुपात में है, बीसी क्यूआर के अनुपात में है और माध्यिका एडी पीक्यूआर की माध्यिका पीएम के अनुपात में है, ठीक है। तो हमें दर्शाना है, दर्शाइए कि त्रिभुज एबीसी समरूप त्रिभुज पीक्यूआर है। मतलब ये वाला जो त्रिभुज है एबीसी, ये त्रिभुज पीक्यूआर के समरूप है, ये दर्शाना है, ठीक है। तो आइए जो चीज दिया गया है पहले इसको लिख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो लिखेंगे हल दिया है, क्या दिया है देखिए यहाँ, यहाँ दिया है ए बी जो है पी क्यू के अनुपात में है, तो ए बी बटा पी क्यू लिखेंगे, ए बी बटा पी क्यू बराबर बी सी बटा क्यू आर, बी सी बटा क्यू आर बराबर ए डी बटा पी एम, ए डी बटा पी एम, ठीक है। यहाँ अगर हम देखें तो ए बी बटा पी क्यू, बी सी बटा क्यू आर और ए डी बटा पी एम, ठीक है, ये चीज दिया गया है, ठीक। अब इससे हमें क्या करना है, इस दोनों त्रिभुज में से किसी एक त्रिभुज को हमें क्या करना है, समरूप दिखाना है। और जब ये दोनों त्रिभुज समरूप हो जाएगा, चाहे ए वाला हो जाए या ए वाला हो जाए, ठीक है, तो ये बड़ा वाला जो त्रिभुज है ये तो आसानी से समरूप हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, यहाँ तीनों अनुपात जो है ये बराबर है, तो पहले इसको लिख लेंगे, ठीक है, इसको लिख लेंगे और इसको बाद में लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे ए बी बटा पी क्यू बराबर ए डी बटा पी एम बराबर बी सी बटा क्यू आर, ठीक है। इसको हम नीचे भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन अगर यहाँ कर ले तो थोड़ा सा स्पेस बचेगा, ठीक है। अब देखिए बी सी बटा क्यू आर, बी सी बटा क्यू आर, ठीक। अब ए डी जो है ये बी सी को दो बराबर भागों में बांट रहा है, ठीक है, तो जितना बड़ा बी डी होगा उतना ही बड़ा डी सी होगा। इसी प्रकार से पी एम जो है क्यू आर को दो बराबर भागों में बांट रहा है, ठीक, तो जितना बड़ा क्यू एम होगा उतना ही बड़ा एम आर होगा, ठीक है ना। तो इसको हम लिख सकते हैं कि बी सी का आधा, ठीक, यानी कि बी सी को जब हम आधा करेंगे, आधा करेंगे किसको, बी सी को, और आधा करेंगे क्यू आर को, ठीक, तो क्या मिलेगा, हमें मिलेगा बी डी और इसमें मिलेगा क्यू एम, डी सी भी मिलता है और एम आर भी मिलता है, ठीक है। तो अगर आप डी सी लिखेंगे तो एम आर लिखना पड़ेगा और बी डी लिखेंगे तो क्यू एम लिखना पड़ेगा। तो यहाँ हम लोग लिख सकते हैं बी सी को आधा करने पर बी डी बटा क्यू एम, बी डी बटा क्यू एम, ठीक है, और इसको मान लेते हैं समीकरण एक, ठीक। अब देखिए, अब हम लोग चलेंगे त्रिभुज ए बी डी इस वाले त्रिभुज में और पी क्यू एम इस वाले त्रिभुज में। तो लिखेंगे त्रिभुज ए बी डी और त्रिभुज पी क्यू एम में, पी क्यू एम में यहाँ ए बी, देखिए ए बी डी ए वाला त्रिभुज और पी क्यू एम ए वाला त्रिभुज, इस दोनों त्रिभुज में अगर हम देखें तो ए बी बटा पी क्यू ये दिया गया था यहाँ, ए बी बटा पी क्यू, ठीक है, और ए डी बटा पी एम ये भी दिया गया था, ए डी बटा पी एम दिया गया था, ठीक है, और बी सी बटा क्यू आर को हमने बी डी बटा क्यू एम के रूप में लिख लिया है, ठीक है ना। तो इस त्रिभुज का तीनों भुजा और इस त्रिभुज का तीनों भुजा, ठीक है, दोनों का अनुपात क्या है, बराबर है, ठीक है। तो यहाँ हम लोग लिख सकते हैं ए बी बटा पी क्यू, ए बी बटा पी क्यू यहाँ से, ठीक है, इसके बाद ए डी बटा पी एम, ए डी बटा पी एम बराबर हो जाएगा बी डी बटा क्यू एम के, बी डी बटा क्यू एम के, ठीक है। ये कहाँ से हुआ है, तो एक से हुआ है, यहाँ आप लिख सकते हैं एक से, ठीक। अब जब दो त्रिभुज के तीनों भुजाओं का अनुपात जब बराबर है तो क्या होगा, त्रिभुज समरूप होगा, ठीक। तो इसलिए त्रिभुज A B D, A B D समरूप होगा किसके, त्रिभुज पी क्यू एम के, पी क्यू एम के, ठीक। और जब समरूप होगा तो उसका संगत कोण भी बराबर होगा, तो जितना बड़ा ए बी कोण बनेगा उतना ही बड़ा कोण क्यू बनेगा, ठीक है, क्योंकि ए बी डी में कोण बी आता है और पी क्यू एम में कोण क्यू आता है, ठीक है। तो कोण बी बराबर कोण क्यू लिख सकते हैं, तो यहाँ लिखेंगे कोण बी बराबर कोण क्यू, ठीक है। और क्यों लिखेंगे, क्योंकि समरूप त्रिभुजों के संगत कोण बराबर होते हैं, ठीक है। तो कारण दे देते हैं, समरूप त्रिभुज के संगत कोण बराबर होते हैं, ठीक। चलिए अब हम लोग जिस दो त्रिभुज को समरूप दिखाना है उसमें चलेंगे। तो त्रिभुज ए बी सी, ठीक, और त्रिभुज पी क्यू आर में। अब त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर में कोण बी बराबर कोण क्यू है, ए बी सी इसमें भी कोण बी है और पी क्यू आर में कोण क्यू है, और यहाँ हमने सिद्ध किया था कोण बी बराबर कोण क्यू, तो यहाँ हम लिख सकते हैं कोण बी बराबर कोण क्यू, ठीक है। और इसका कारण हम दे देंगे कि ऊपर सिद्ध किया गया है, ऊपर सिद्ध किया गया है। अब त्रिभुज ए बी सी में देखिए, ए बी सी में ए बी और पी क्यू आर में पी क्यू, ठीक है, कोण बी के एक साइड ए है और कोण क्यू के एक साइड ए है, तो ए बी बटा पी क्यू और दूसरा साइड क्या है, बी सी बटा क्यू आर, ये दिया गया था यहाँ पे आप देख सकते हैं बी सी बटा क्यू आर, ठीक है। तो यहाँ हम लिख लेंगे ए बी बटा पी क्यू बराबर बी सी बटा क्यू आर, ये दिया गया था, ठीक है ना, ऊपर में यहाँ लिख लेंगे दिया गया था, ठीक। और हम लोग जानते हैं कि जब दो त्रिभुज में दो भुजाओं का अनुपात और एक कोण भी बराबर हो जाता है तो त्रिभुज समरूप होता है, ठीक है। तो इसलिए त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज किसके, पी क्यू आर के, त्रिभुज पी क्यू आर के, ठीक है। और इसमें क्या समरूपता लगेगा, तो दो भुजा है ना, तो साइड और एक कोण है, तो साइड एंगल साइड, यानी भुजा कोण भुजा समरूपता से, समरूपता से, ठीक है, दोनों त्रिभुज समरूप हो गया। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो unlock study के प्लेलिस्ट में या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।